Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में बाइक स्कूटर चालकों को सस्ता पेट्रोल देने के लिए ऐप बना रही सरकार। राज्य के करीब इकसठ लाख से अधिक हर प्रकार के राशन कार्ड धारक प्रति माह अधिकतम 10 लीटर पेट्रोल पर प्रति लीटर पच्चीस रुपये सरकार से सब्सिडी पाने के हकदार होंगे, बशर्ते उनके पास मोटरसाइकिल या स्कूटी हो। बता दें, योजना का लाभ 26 जनवरी से उपलब्ध होगा। फायदा उठाने के लिए लाभुक को मोटरसाइकिल या स्कूटी में पेट्रोल भरवाने के बाद पर्ची लेनी होगी। इस पर्ची को सरकार की ओर से तैयार किए जा रहे ऐप पर अपलोड करने से बैंक खाते में सब्सिडी ट्रांसफर की जाएगी। बता दें, ऐप पर लाभुकों को अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन के दौरान राशन कार्ड का विवरण, आधार लिंक बैंक खाता और वाहन पंजीकरण का विवरण अपलोड करना होगा। आज से कड़ाके की ठंड के लिए रहिए तैयार। पश्चिमी विक्षोभ का असर अब लगभग खत्म हो गया है। बता दें, शुक्रवार से उत्तर और उत्तर पश्चिमी से ठंड हवाओं का जोर बढ़ेगा। इससे कड़ाके की ठंड पड़ेगी। मौसम विभाग का कहना है कि अगले तीन से चार दिनों में न्यूनतम तापमान में पाँच डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। हालांकि बादल छंटने से अधिकतम तापमान में वृद्धि भी होगी। बता दें, धूप खिलने से लोगों को राहत मिलेगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ से बना सिस्टम खत्म होने के बाद अब घना कोहरा और धुंध छाने की संभावना है। इस दौरान दृश्यता प्रभावी होगी। बिना मास्क बाहर घूमने वालों पर होगी कार्रवाई। कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन अलर्ट मोड पर है। बता दें, डीसी छवि रंजन ने डिस्ट्रिक्ट कोविड टास्क फोर्स की बैठक की। इसमें उन्होंने कहा कि हमें बुरे समय के लिए पूरी तरह से तैयार रहना होगा। कोरोना की तीसरी लहर पर लगाम लगाने के लिए सभी को सांग समन्वय के साथ काम करें। डीसी ने टेस्टिंग की संख्या बढ़ाने का निर्देश दिया। कहा, जो भी पॉजिटिव निकल रहे हैं उनके संपर्क में आए लोगों का डिटेल रखे। बिना मास्क के बाहर निकलने वालों पर कार्रवाई करे। वहीं डीसी ने संक्रमण को देखते हुए बुडू अनुमंडल अस्पताल, सदर अस्पताल, रिसालदार बाबा शहरी सामुदायिक केंद्र डोरंडा के फंक्शनल बनाने का निर्देश दिया है। कोरोना प्रोटोकॉल के साथ आज होटलों और क्लबों में मनेगा नया साल का जश्न। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए कोविड प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखते हुए आज शहर के होटलों, क्लबों और रेस्तरां में नए साल के स्वागत का जश्न मनेगा। कहीं डीजे तो कहीं गाला नाइट की धूम होगी। बता दें, कई क्लबों व होटलों में दिल्ली, बेंगलुरु व मुंबई से डीजे ग्रुप आमंत्रित किए गए हैं। बिना मास्क के एंट्री नहीं होगी। वहीं हॉल की क्षमता के 50 प्रतिशत लोगों को ही प्रवेश की अनुमति होगी। कई होटलों में वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट दिखाने पर बिल की राशि पर 10 प्रतिशत की छूट देने का प्रावधान है।
नए साल के जश्न में न पड़े खलल, तैनात रहेंगे जवान। नए साल के पहले दिन को यादगार बनाने के लिए लोग पिकनिक स्पॉट पर जाते हैं। इसे देखते हुए जिला प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। बता दें, साल के पहले दिन उमंग में किसी प्रकार का खलल न पड़े, इसके लिए डीसी छवि रंजन व एसएसपी सुरेंद्र झा ने ज्वाइंट ऑर्डर जारी किया है। इसके तहत रांची जिले के भी पिकनिक स्पॉट के साथ साथ प्रमुख स्थलों पर 27 मजिस्ट्रेट, छियासठ पुलिस पदाधिकारी के अलावा 500 से अधिक पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। बता दें, पिकनिक स्पॉट पर छेड़खानी की घटना न हो, इसके लिए विशेष निगरानी रखी जाएगी। मंचलों पर नजर रखने के लिए सादे लिबाज में महिला पुरुष पुलिस बल तैनात रहेगा। वहीं इसके अलावा हुंडरू फॉल, जोन्हा फॉल, दसम फॉल और सीता फॉल सहित सभी जलाशयों में स्थानीय गोताखोरों की तैनाती करने का निर्देश दिया गया है। झारखंड से जड़ से खत्म होगी डायन कुप्रथा। झारखंड में डायन बिसाही के शक में कई महिलाओं की जिंदगी नर्क बन गई है। बता दें, कई महिलाओं को बेइंतहा जुल्म सहने पड़े, महिलाओं की हत्या तक कर दी गई। अशिक्षा के कारण अंधविश्वास की जड़ें इतनी गहरी हो गई है कि डायन कुप्रथा के कारण महिलाओं का जीना मुहाल हो गया। इस पर रोक के लिए कानून है, लेकिन इसका सख्ती से पालन नहीं होता। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार द्वारा डायन कुप्रथा उन्मूलन के लिए गरिमा परियोजना चलाई जा रही है। इसके जरिए पीड़ितों को चिन्हित कर उन्हें सखी मंडल से जोड़कर स्वावलंबी बनाया जा रहा है। इससे ये सामाजिक कलंक धीरे धीरे धुल रहा है। रांची में प्रीपेड ऑटो सेवा शुरू। रांची रेलवे स्टेशन पर एक बार फिर 31 दिसंबर से प्रीपेड ऑटो सेवा शुरू होगी। बता दें, इससे यात्रियों को सहूलियत होगी। यात्रियों को तीन सौ रुपये किराया देना होगा। रात में 20 प्रतिशत अधिक किराया लगेगा। इसके बाद ऑटो वाले अब मनमाना किराया नहीं वसूल सकेंगे। बता दें, स्टेशन से बाहर निकलते ही यात्रियों को पहले ही किराया चुकाना होगा। इसके बाद ऑटो पैसेंजर को उनके गंतव्य स्थल तक छोड़कर आएगा। इसमें आरपीएफ की टीम भी मदद करेगी। उल्लेखनीय है कि रांची स्टेशन पर पहले भी प्रीपेड ऑटो की सेवा दी जा रही थी, जिसे बीच में ही बंद कर दिया गया था। 2010 में प्रीपेड ऑटो सेवा नगर निगम की ओर से शुरू हुई थी। शाम के बाद पिकनिक मनाते दिखे तो हवालात में काटनी होगी रात। पुलिस बल की सीमित संख्या को देखते हुए ग्रामीण इलाकों में पिकनिक स्पॉट की सुरक्षा में स्थानीय लोगों की मदद ली जाएगी। बता दें, थानेदारों को गाँव के एक्टिव युवकों को सुरक्षा व्यवस्था में सहयोग लेने का निर्देश दिया गया। खासकर खतरनाक फॉल, सुनसान पिकनिक स्पॉट पर स्थानीय युवक पुलिस का सहयोग करेंगे। नशे की हालात में फॉल के गहरे पानी में कोई न जाए, इसका ध्यान रखा जाएगा। खासकर दसम फॉल में पानी में उतरने की मनाही होगी। बता दें, ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया कि सूर्यास्त के बाद फॉल एवं सुनसान इलाके में पिकनिक मनाते पकड़े जाने पर कड़ी कार्रवाई होगी। आम लोगों से समय से पिकनिक मनाकर घर लौट जाने की अपील की है।
अर्जुन के बांध से बन गई थी नदी, मनाइए नए साल का जश्न। झारखंड की जीवनदायिनी नदी के नाम से विख्यात स्वर्ण रेखा नदी के उद्गम स्थल रानी चुआ पर्यटकों के लिए तैयार है। बता दें, रांची मुख्यालय से 17 किलोमीटर दूरी पर रांची गुमला मार्ग पर स्थित नगड़ी गांव यहां से लगभग दो किलोमीटर है। स्वर्ण रेखा उद्गम स्थल रानी चुआ, जहां धार्मिक आस्था का केंद्र के साथ साथ पूरे प्रदेश का प्रमुख पर्यटक है। इस मनोरमा स्थल पर रांची के हर जिला से पूरे परिवार के साथ साथ आनंद लेने आते हैं। बता दें, झारखंड सरकार ने इस ऐतिहासिक स्थल को प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ पर्यटकों स्थल की सूची में शामिल किया है। कोई डॉक्टर कोरोना ड्यूटी नहीं छोड़ सकता, अस्पतालों को निर्देश। डॉक्टर कोविड 19 की ड्यूटी छोड़ नहीं सकता, जिनकी ड्यूटी जहां लगाई जाएगी उन्हें भी काम करना होगा, कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी। उन्होंने कहा कि हमें खराब हालात के लिए पूरी तरह से तैयार रहना है। जिस तरह से अब तक सभी कोषांगों ने समन्वय बनाकर काम किया है, इसे और बेहतर तरीके से आगे भी जारी रखना है। बता दें, उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को जिला कोविड टास्क फोर्स की बैठक में रांची सिविल सर्जन को कई निर्देश दिए हैं। झारखंड में दो वर्षों में बने ग्यारह ग्रिड सब स्टेशन। पिछले दो वर्षों 2020-21 में राज्य में 11 ग्रिड सब स्टेशन का उद्घाटन किया गया। इसके बनने से जहां डीवीसी कमांडर एरिया में निर्भरता कुछ हद तक कम हुई है, वहीं रांची में झारखंड ऊर्जा संचरण निगम के पांच ग्रिड सब स्टेशन हो गए। बता दें, ऊर्जा संचरण निगम के एमडी के के वर्मा ने मुख्यमंत्री को रिपोर्ट सौंपी है। रिपोर्ट के अनुसार 29 दिसंबर 2020 से लेकर 29 दिसंबर 2021 तक 11 ग्रिड सब स्टेशन और ट्रांसमिशन लाइन शुरू हुई। रिपोर्ट के अनुसार डीवीसी कमांड एरिया में डीवीसी पर निर्भरता खत्म करने की दिशा में झारखंड तेजी से बढ़ रहा है। रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ कोरोना संक्रमित। रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ कोरोना संक्रमित हो गए हैं। उन्होंने ट्वीट कर ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि हल्की सर्दी खांसी के बाद कोरोना की जांच कराई, जिसमें रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उन्होंने आग्रह किया है कि जो लोग उनके संपर्क में आए हैं वे कोरोना जांच जरूर करा ले। बता दें, रांची के सांसद संजय सेठ ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए ये जानकारी दी है कि हल्की सर्दी खांसी के बाद उन्होंने कोरोना जांच कराई थी, जिसमें कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। झारखंड में शराब पीने वालों की संख्या 6.5 प्रतिशत। झारखंड में शराब पीने वालों की संख्या काफ़ी कम है। बता दें, राज्य में कुल आबादी की सिर्फ 6.5 प्रतिशत ही शराब की खपत है। राज्य की आबादी 3.30 करोड़ है। ऐसे में 21 लाख लोग झारखंड में शराब पीते हैं। केंद्र सरकार की सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की ओर से कराए गए सर्वे में यह जानकारी सामने आई है।
बता दें, national drug dependent treatment centre और All India Institute of Medical Science द्वारा 10 से 75 वर्ष तक की उम्र के शराब पीने वाले लोगों की संख्या मालूम करने के लिए किए गए सर्वे में छत्तीसगढ़ देश के सभी राज्यों में अव्वल आया। छत्तीसगढ़ की कुल आबादी का 35.5 प्रतिशत लोग शराब पीते हैं। झारखंड की शोभा हंसदा को बाल साहित्य पुरस्कार। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के चाकुलिया प्रखंड अंतर्गत बरडी कानपुर काला पाथर पंचायत स्थित बरडी कानपुर गांव की बहू शोभा हंसदा का चयन बाल साहित्य पुरस्कार 2021 के लिए किया गया है। बता दें, शोभा ने बाल साहित्य हाली मोन की संथाली भाषा में रचना लिखी थी। साहित्य अकादमी नई दिल्ली द्वारा शोभा हंसदा को पुरस्कृत किया जाएगा। झारखंड आंदोलनकारी सामुएल होरो का निधन। झारखंड आंदोलनकारी सह तोरपा के पूर्व विधायक सामुएल होरो अंठानवे वर्षीय का गुरुवार को निधन हो गया। बता दें, मनोहरपुर स्थित आवास पर उन्होंने अंतिम सांस ली। अपने पुत्र निशिकांत होरो व परिवार के साथ इन दिनों मनोहरपुर में ही रह रहे थे। शुक्रवार को उनका अंतिम संस्कार मनोहरपुर में किया जाएगा। आपको बता दें कि सामुएल होरो उन्नीस सौ बासठ में तोरपा विधानसभा से चुनाव लड़कर विधायक बने थे। उन्होंने झारखंड पार्टी से चुनाव लड़ा था। उन्होंने झारखंड पार्टी के कांग्रेस में विलय का विरोध भी किया था। धन्यवाद।